तो आज का जो रेश्पी है साग का रेश्पी है गाउं का खिसारी और चना का साग जो मिलता है औरिजिनल खेट से तोड़ा हुआ तो आज हम बना कि आपको दिखाएंगे और बहुत फी सिम्पल और इजी तरीके से तो इसको काटने के लिए देखिए आज स्पेसल किसी को बुलाया गया है मेरे गाउं में सब को काटने नहीं आता है तो एक पडोस की है काम वाली उनको बुलाया गया है और इस तरह से देखिए इसकी कटिंग कर रही है और इनको बस कुकर में नमक डाल के और गला दिया जाएगा सिंपल तरीके से और जब कुकर में 2-3 सीटी लग जाएगा साग पक जाएगा तब फिर मैं आपको दिखाती और फिर इसको खुले ढकन से पानी को एकदम सुखा लेना है गैस पे और उसके बाद देखिए इस तरह से गोट के पानी सुखा के और फिर इसमें सरसो का तेल नमक डाल कर सिंपल तरीके से खाया जाता है बहुत ही सदिश्ट लगता है और बहुत ही हिल्दी है ये तो ये साग हो गया है त्यार तो अभी हमें साग को भर के मुंबई ले जाएंगे मेरी भावी अज बनाई है मेरे लिए थेंक्स पर वाचिंग